दिल्ली बीरो कर्स्पंडेंट हूँ जबकि जो निम्न जाती के लोग हैं जो दलित मुसल्मान हैं उनके साथ भेदवाव ज्यादातर किया जाता है दूसरा कि ट्रिपल तलाक के बारे में बताईए मेरा ऐसा मानना है कि इसलाम थों को बदनाम करने के लिए कुछ हिंदून संक्टरों ने ट्रिपल तलाक को बहु परचारित किया और बदनाम कर दिया भारत के जंजन में ये मानना है कि मुसल्मान औरतों के साथ अच्छा ब्यवाव नहीं किया जाता खार खासकर ट्रिपल तलाक को लेके मैं चाहता हूं कि इस पर अस्पस्ट करा थैंकियू हमने आपको एक जोड़ी से पैदा किया सिंगल पैर एक जोड़ी से मर्द और आउरत की और आपको कबीले में तक्सीम किया ताकि आप एक दूसरों को पैचान सके ना कि आप एक दूसरे से नफरत करे आपको कबायल में तक्सीम किया जो कि आप एक दूसरे को पैच्छान सके ना कि आप एक दूसरे से जगड़े या एक्तिलाफ पैदा करे और सबसे अच्छा इंसान वो है जिसके पास तक्वा है पुरान शरीफ में अल्ला सुनाता फर्माते कि इंसान को पर्खा जाता है ना कि उनकी जाइदाद पे ना दौलत पे ना रंग के उपर क्या काला या सफिद ना अमीरिया गरीब लेकिन तक्वे पे अल्ला सुनाता से कितनी महबत है इतना खौफ है और तक्वा ही चीज़ है जो इनसान को उपर लेकी जाता है दूसरी इनसान से तो जात पात इसलाम में बिलकुल नहीं है और महमद ने आखरी हजद अलविदा में कहा कि ना कोई अरब गैर अरब से बहतर है ना कोई गैर अरब अरब से बहतर है ना ही कोई सफेद इनसान काले से बहतर है ना कोई काला इनसान सफेद से बहतर है सिर्फ तक्वे से इंसान उपर हो सकता है तो जात पात इस नाम में नहीं है ये तो सरनेम है खान, पठान, शेक, सायद ये सरनेम है सरनेम मतलब जैसा होता है ना सरनेम मिसाल की तोर पर इंडिया में कितने लोग का सरनेम है देसाई सरनेम है पटेल है जोशी है जो भी है ये सरने में किदर भी कुरान ये हदीष में नहीं लिखा गया है के खान शेक से उपर है हाँ शेक जो अर्बिक में हम सर के जा कहते हैं सर मतला मौतरम तो इस तरीके से अर्बी में शेक एक लगब है जिसे अर्बी के अंदर कहा जाता है मौतरम या कोई जाइफ इनसान को या कोई मालदा इनसान को वो अलग लगब है लेकिन जातक के सरने में इसलाम में कई भी जात पात उची नीची बात ही ने ये बिल्कुल गलत है लेकिन मैं जानता हूँ कि कुछ मुसलमान देहात में इसको मानते है कि मैं पठान हूँ तो और उचा हूँ मैं शेख हूँ तो उचा हूँ सेजद हूँ तो उचा हूँ ये उनकी गलत सहमी के वज़ रहते हैं कि मीडिया काफी तीन तलाक उच्छाल रही है और इसका क्या जवाब है अफसोस की बात है कि माश्रे में मुसल्मान के माश्रे में तीन किसम की तलाक है मुसल्मान के माश्रे में सोसाइटी में एक तलाक बिदत तलाक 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 एक साथ में को हो जाती है एक के तलाग के हसन जो तलाग दो एक महा रुको हैस के लिए फिर तलाग दो फिर रुको फिर तीसरा तलाग दो और तीसरा तलाग के हसन जो बिलकुल सभी तरीका है जो कुरान शरीफ के है तलाग दो और तीन महा रुको कुरान के आयते सुरे बकरा में सुरान में दो आयत नमद पूरे मुकम्मिल होने के लिए तीन हैस, तीन महां, तीन मेंस्टरिय साइकल, और थ्री मंथली कोसिस, मस्ट है, कंपलसरी है, अफसोस की बात है कि ये जो इकतिलाफ उम्मत में हैं, उसके एक वज़े है, एक सही हदीथ अबन अबास रदलावन, वो फरमाते है, कि मुम्मत स् के दोर में, तीन तलाव एक ही मानी जाती थी, हदरत अबुबगर के दोर में, तीन तलाव एक ही मानी जाती थी, हदरत अमर के पहले दो साल के दोर में, तीन तलाव एक ही मानी जाती थी, लेकिन उसके बाद, हदरत अमर, उस सिटुएशन को देखके, वो कहते हैं, अगर को और कई उल्मा में इक्तिलाफ है, लेकिन उल्मा में इक्तिलाफ है, रहेंगा एक मच पहाएंगे कि एन ल्लाव आलम, लेकिन अगर आप कुरान की रोशनी में पढ़ते हैं, और कुरान में तलाओ का जिकर किया गया है, सुरह बकरा में सुरह नमबर 2, आयत 286 ते लेकि 240 सक्ति, और सुरह तलाओ में, सुरह नमबर 65, आयत नमर 61, जो कुरान मजईद में तलाओ का जिकर है, उसके अंदर ये है, कि कभी कोई difference or opinion, कोई जगड़ा हो जाता है शो और बीवी में तो पहला शो और बीवी बेट के बात करें ऐसा नहीं कि बीवी ने नमक ज्यादा दाल दिया और तलाक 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 के दिया और तलाक हो गया अगर बीवी में नमक ज्यादा दाला बोले आपको नमक कम जाये मामला सुल जाएंगा बेड़ के बात करो फिर भी बात ना बने तो अल्द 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 फर्माता है सुरह निसा में सुरह नम्बर 4 आयत नम्र 35 में कि आपकी दर्मान एक हकम रखो एक आर्बिटर एक आर्बिटर बीवी के तरफ से एक आर्बिटर शोर के तरफ से मतला आर्बिटर हकम करते आर्बिटर हकम रखो बीवी के तरफ से और शौखर के तरफ से और मामला को सुल जालो फिर भी अगर बात नहीं माने तो आप फिर तलाक दे सकते और तलाक देते हैं तो कई उसके रिटरियाज है कहे इसके वक्त तलाग मत दो जब आप घुसे में तलाग मत दो शराप के हालत में तलाग मत दो उसके बाद जब तलाग दिया जाता है तो तीन माहा रुकना चाहिए तलाग के आहसन है जो बिलकुल सही तरीका है तलाग दो और तीन माहा रुको और तीन माह के अंदर अगर आप रुजू करना चाहते है अपने बीवी से तो रुजू हो सकते हैं अगर तीन माह तक आप समझते ने मुझे मेरे बीवी से अलग होना ही चाहिए तो तीन माह के बाद इदद गुजरने के बाद आप दोनों मिया बीवी नहीं रहते हैं आप अ इसके बाद अकसर मुसल्मान भी नहीं जानते ये पुरान की ऐयत क्या है? कुरान शरीफ में लिखावाई सुरे बक्रा में सुरा नमस्त बाइत नमस्त बो सबतीस में कि अगर वो शक्स अपनी पुरानी बीवी से फिर से शादी करना चाहता है तो मत रुकिए तो अगर तलाक हो चुका है तलाक के आसन के तरीके से और तीन महां हो गए, इद्ध गुजर गए छे मेनें भाद अगर अगर लगा भा जो मैंने कैं गलत किया मैं फिर से शादी करना चाता है तो वो आदमी अपनी पुरानी बीवी से फिर से निका कर सकता है लेकिन नया निका, नया महर नया निका, नया महर जो कई मुसल्मान नहीं जानते अफसूस की बात है कि हम मुसल्मान कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़े ही नहीं सही हदीस को तर्जुमे के साथ पढ़े ही नहीं अगर हम कुरान शरीफ को सही तरीके से पढ़ेंगे और सही हदिस पे अमल करेंगे तो ये जो गलत फेहमिया हैं दूर होईगी और फिर से अगर शादी हुई फिर से आप साथ मेरे सकते फिर से प्राप्लम हुआ तो फिर दलाग दो फिर तीन मार रुको फिर से अलग हो जाओ फिर से आप चाहते हैं फिर से शादी कर सकते तीन बार जाय से तीसरे बार आखरी बार है उसके बाद आप फिर से शादी नहीं कर सकते जब तक वो दूसरी किसी से शादी नहीं करे लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में एक भी शक्स मेरे जिन्दगी में नहीं आया जो तलाग के आसन किया सही तरीके से तलाग दिया इलादा हो गए फिर निकाह हो गए फिर इलादा हो गए फिर निकाह हुआ फिर इलादा हो गए मैंने कोई भी शक्स मेरे जिन्दगी में पूरे दुनिया में ऐसा शक्स के बारे में सुना ही नहीं जो सभी तरीके से किया और बिचड़ गया फिर से शादी की फिर से बिचड़ गया फिर से निकाए के फिर बिचड़ गया फिर शादी करना चाता है अगर आप सभी तरीके से कुरान के उपर अमल करेंगे तो यह नौबत आएंगी नहीं मामद صلی اللہ علیہ وسلم के وقت पे तीन भी एक साथ में देना एक होता था حضرت अबुकर के टाइम में भी तीन देना एक होता था حضرت अमर के दोर में लोग जो कहते तीन देना होती है कई उल्मा कहते हैं कि उन्हें ये अपने फत्वे पे रुझु किये और उन्हें अफसोस था कि ए फत्वाँ उन्हें दिये और कई लोग कहतें ने उनका फत्वा सभी था इसमें उम्मत का एक्तिलाफ है लेकिन अगर कुरान की रोश्णी में देखेंगे तो तीन तलाक एक साथ में भी देंगे तो एक ही होती है हदरत उमर के दौर में रदीर उन्हे कहा था कि हम उसे कहने सकते क्या गलत है लेकिन उल्मा ये कहते है मैं साथ अपन टीमिया शेक इपन टीमिया वो कहते है कि ये हदरत उमर में लाग़े प्रीद की इसके अंदर हमें बात मानना चाहे कुरान और अल्ला के रसूल की इसके अंदर हदरत उमर में लाभी पीज़ दे थे प्रदलवान उनने रुजू किया इसलिए वो कहते के तीन तलाग भी होईगी तो एक ही होती है तीन नहीं होती इसमें उम्मत नहीं कहेंगे तलाग होती ही नहीं वो उनकी नादा नहीं है वो उनकी जहलत है तो हमें क्या करना चाहिए यह मीडिया उच्छाल रही है हम मुसल्मानों को यह तलाग का तरीका जो सही तरीका है तलाग के हसन उसको आम करना चाहिए और यह कहना चाहीए किस बुनियाद पर तलाग दी जा सकती है, कब दी जा सकतی है, कैसे मोके पर दी जा सकती है, देना चाहीए के ने, तो ये सब अगर हम मुसलमान आम करेंगे, तो इन्शालला ये इकतिलाफ जो उम्मत में है, वो नहीं रहेंगा, और मीडिया उसे उचाद रही है झाल